जम्मू कश्मीर के पूर्व डिप्टी सीएम और भारतीय जनता पार्टी के लीडर Dr Nirmal Singh को एक नोटिस इशू किया गया, जिस नोटिस में ये कहा गया कि उनका जो घर विलेज बन के अंदर है उसको डिमोलिश कर दिया जाएगा पाँच दिनों के अंदर अंदर, अगर वो खुद उस स्ट्रक्चर को डिमोलिश नहीं करते। इसी मामले में एक आरटीआई फाइल हुई थी, जिस आरटीआई के बाद ही ये नोटिस जो है वो जारी किया गया है। आरटीआई जिन्होंने फाइल की थी Adv Muzaffar Shah, वो इस समय मेरे साथ हैं। इन्हीं से जानेंगे कि इन्होंने आरटीआई तो फाइल की, उसके बाद अब ये demolition का notice भी आ गया, इसे देखते कैसे हैं। सबसे पहले मुजफ्फर जी, आपसे जानना चाहूंगी कि आपने आरटीआई फाइल की थी, उसमें दो लोगों के नाम आए थे जिन्होंने इलीगल, अ, जो है कंस्ट्रक्शन की हुई थी विलेज बन में, उसमें से एक Dr Nirmal Singh भी थे। अब ये जो नोटिस जारी किया गया है कैसे देखते
देखिए पल्लवी जी, इससे पहले भी हमने पहला इंटरव्यू आपके साथ ही हुआ था इस बात पे, जिस दिन आरटीआई का रिप्लाई रिसीव हुआ था उस दिन भी आपने सवाल किया था कि आगे अब क्या हो सकता है, तो मैंने ये साफ कहा था कि अभी कुछ नहीं कह सकते, लेकिन जेडीए का क्या एक्शन होता है वो देखते हैं। और हमने कम से कम दो हफ्ते वेट किया, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। उसके बाद मैंने एक रिप्रेजेंटेशन जो है वाइस चांसलर जेडीए को मूव की थी आठ दस दो हज़ार इक्कीस को, जिसे मैंने क्लियर कट लिखा कि आपने खुद एडमिट किया कि इलीगल कंस्ट्रक्शन है, और इलीगल कंस्ट्रक्शन को आप जब भी कहीं पे नोट करते हैं या रिपोर्ट होती है तो आप उसमें कोई कार्रवाई करते हैं, तो एज़ पर लॉ जो भी आपकी कार्रवाई बनती है इस इलीगल कंस्ट्रक्शन के खिलाफ भी कार्रवाई की जाए। उसमें मैंने चौदह दिन का उनको टाइम दिया था कि let the needful be done within fourteen days और टू वीक्स टाइम। तो उसके बाद अगर आप नहीं करते हो I will be constant to approach the concerned court, competent court. तो बीच में अक्टूबर में दिवाली रही, दशहरा रहा, बहुत सी छुट्टियां रही, फिर नॉन वर्किंग डेज भी बहुत अच्छे थे। तो ओवरऑल जो चौदह पंद्रह दिन का टाइम देखा जाए तो आठ ग्यारह को इन्होंने ये नोटिस निकाला है, सात तीन का जो मेरे पास कॉपी आई है। तो एक अच्छी डेवलपमेंट है देखना, अगर देखा जाए तो।
हैं? एज अ वकील आपको लगता है अच्छी डेवलपमेंट है कि सीधा आपने सात तीन का नोटिस निकाला है, जबकि प्रोसीजर जो है वो देखा जाए तो उसमें और कई नोटिस, शो कॉज नोटिस, वो सारे नोटिस पहले निकलते हैं, ये फाइनल नोटिस है जो निकाला जाता है।
जी आपका सवाल बिल्कुल ठीक है। और जो अगर मैं सात तीन का नोटिस पढ़ूं, इस सात तीन के पहले लाइन में लिखा है कि whereas in response to show cause notice under section seven one of J and K Control of Building Operation Act nineteen eighty eight served to you, no reply has been received till date. ये टिल डेट भी उन्होंने टिक किया है। That means सात एक का नोटिस पहले सर्व हुआ है और सात एक के नोटिस से पहले बाकी नोटिस भी सर्व हुए होंगे। और ये जेडीए का पक्ष है कि उन्होंने कितने नोटिस किए हैं, क्या किया है, बट सात एक का मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है। और अगर इन्होंने टिक किया है कि till date no reply has been received, that means सात एक का नोटिस सर्व हुआ है, उसके उसकी रिप्लाई नहीं आने के बाद उसमें फोर्टी एट आवर्स का टाइम होता है। जब फोर्टी एट आवर्स के अंदर रिप्लाई नहीं आता है फिर सेवन थ्री का नोटिस निकलता है। तो अगर इसमें इन्होंने लिखा कि has not been received till date, आप देख सकते हैं, आपने जो पहले भी पढ़ा होगा, Reply has not been received till date. तो जब रिप्लाई नहीं आता तो ये माना जाता है कि आपके पास कोई डिफेंस नहीं है, आपके कोई कागजात नहीं है, आपको कोई जवाब नहीं देना है। फिर जाके सात तीन का नोटिस निकलता है और सात तीन के नोटिस में उन्होंने क्लियर कट लिखा है कि you have to demolish this structure within five days. तो यानी कि पाँच दिन का टाइम दिया है और साथ में ये भी लिखा अगर आप डिमोलिश नहीं करते तो हम अपने एनफोर्समेंट विंग का इस्तेमाल करके करेंगे। अब आगे क्या होता है उसमें डेवलपमेंट जो है वो देखी जाएगी। फिलहाल अभी तक तो ये डेवलपमेंट है।
आपसे जानना चाहूंगी कि जब आपने आरटीआई फाइल की, क्या कारण था कि आपको केवल विलेज बंद नजर आया? क्या जम्मू शहर में और पूरे जम्मू कश्मीर में अन्य भी कई सारे मंत्री हैं, कई सारे पूर्व मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री हैं, जिनको लेकर इल्जाम लगते रहते हैं कि जिस जगहों पर इनके मकान हैं वो मकान जो है इलीगल लैंड पर है, स्टेट लैंड पर है, फॉरेस्ट लैंड पर है, रोशनी की लैंड पर है, उन्हें बाद में रेगुलराइज करवाया गया, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं, कोई आरटीआई नहीं, कोई पर्सनल रंजिश है पूर्व उप मुख्यमंत्री Dr Nirmal Singh के साथ?
देखिए, निर्मल सिंह साहब को ना तो मैं पर्सनली शायद जानता हूँ और ना ही मेरी उनके साथ कोई पर्सनल रंजिश है। जहाँ तक सवाल है कि बाकी जगह भी है तो देखो जो अभी सरकार है वो हर जगह पे अटैक कर रही है, लेकिन गरीबों को उठा रही है। और अगर बाकी मिनिस्टर्स की बात कर रहे हैं, जो जो मिनिस्टर्स उनके पास उनको टारगेट किया उन्हें बीजेपी ज्वाइन कर ली। तो जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का सवाल है, जो अभी सेंट्रल में सरकार है, उन्होंने खुद कहा कि भैया हम साफ छवि के नेता जो है वो देंगे और सफाई घर से शुरू होती है। तो अगर सफाई घर से शुरू होती है तो उनके जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं बंदे, उनका इलीगल कंस्ट्रक्शन वहाँ से शुरू करें। और जिस दिन निर्मल सिंह की कोठी टूटेगी उस दिन मुझे यकीन है कि फारूक अब्दुल्ला साहब की टूटेगी, कोहली साहब अब्दुल गनी कोहली कोई है शायद उन, उनकी टूटेगी, और भी जितने इलीगल कंस्ट्रक्शन। लेकिन पहले घर से तो सफाई शुरू करें। और अगर आप एग्जाम्पल सेट करते हैं, आप मैं रेफरेंस दूंगा जो पिछली बार बसंत रथ साहब जब यहाँ पे आईजीपी ट्रैफिक थे, उन्होंने जब भी देखा तो चालान जब जो भी गाड़ी को सीज किया, सबसे पहले बड़ी बड़ी गाड़ियों को उन्होंने हाथ डाले। उससे एक मैसेज जाता सोसाइटी में क्लियर कट कि भैया हमने इसको नहीं बख्शा तो आपको भी नहीं छोड़ेंगे। तो अगर ये यहाँ पे कार्रवाई होती है तो मुझे उम्मीद है कि बाकी जो जो इलीगल स्ट्रक्चर्स हैं वो भी टूटेंगे, लेकिन पहले ऊपर से शुरू करें ना, उसके बाद मेरे छोटे घर पे आएँ, फिर किसी और गरीब के झोंपड़े पे तो मशीन चलाएं। तो इसलिए ये सिस्टम और कुछ नहीं है।
गरीब की झोंपड़ी की आपने बात की, वहां तो अक्सर इल्जाम यही लगता है कि यहाँ पे तो फिर नोटिस आया है, सात तीन का नोटिस आया है, वहां तो जेसीबी पहले आती है, नोटिस फिर बाद में आता है।
बिल्कुल, मैंने आपसे पहले भी ये बात शायद की थी कि जब जेडीए ने अपनी न्यूज़ चलानी होती है तो सवाल उठाते हैं आप जैसे जो मीडिया के कर्मचारी को लोग हैं यहाँ पे, ये जब सवाल खड़े करते हैं कि जेडीए काम नहीं कर रही है, वहाँ पे इलीगल एनक्रोचमेंट होगी, वहाँ पे जेडीए कितनी लैंड पे लैंड माफिया ने कब्जा कर दिया, जेडीए कहाँ सोया है, तब ये जागते हैं तो किसी गरीब की झोंपड़ी तोड़ दी कहीं। और फिर जब वापस मीडिया सवाल करती कि भैया आपने रातों रात एक्शन ले लिया, इस पर कोई नोटिस का ज़ाब्ता होता है, कोई तरीका होता है, फिर ये कर, क्या करते हैं अपने आप को बचाने के लिए बैक डेट में नोटिस शुरू कर देते हैं और नोटिस वहाँ पे चिपका देते हैं, बंदों को पता ही नहीं होता है, कागज़ों में फाइल में नोटिस बन जाता है तो कार्रवाई हो चुकी होती है। अब यहाँ पे उन्होंने क्या किया है, इनको पता है कि एक तो सेंटर में सरकार बीजेपी की, फिर डिप्टी चीफ मिनिस्टर लेवल का बंदा, तो नोटिस इशू करने के बगैर कार्रवाई करते तो हो नहीं सकती, क्योंकि सस्पेंड कर देते हैं, टर्मिनेट करते। आजकल तो आप देखो पिछले दो तीन महीने से लगातार हर दिन दो दिन के बाद न्यूज़ आ रही है कि इतने अफसर को टर्मिनेट कर दिया, सीधा तीन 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 सौ ग्यारह आर्टिकल की जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का है उसकी पावर एक्सरसाइज करके, तो कोई बहाना उठा के हाँ जी इंटीग्रिटी पे सवाल खड़ा कर दिया कि शायद नहीं हो सकता था, तो टर्मिनेट कर दिया। तो इसलिए अपनी कुर्सी भी देखी जाती है, तो इसलिए उन्होंने एक नोटिस तो अगर जो हमारे पास आया है सात तीन का इशू हुआ है, और जो इस, इस नोटिस का अगर कंटेंट्स देखे जाएँ तो सात एक का नोटिस भी इशू हुआ है, जो दोनों मैंडेटरी हैं।
ये नोटिस जो जारी किया गया है, ऑलरेडी एक मामला जो है इसी स्ट्रक्चर को लेकर कोर्ट में, चाहे क्योंकि उसमें आर्मी भी कंटेस्ट करी थी, आर्मी ने भी कई कंप्लेंट्स की थी, उसको लेकर ऑलरेडी कोर्ट में पेंडिंग था। एज अ वकील आपसे समझना चाहूंगी कि क्या इस मैटर को दोबारा से Dr Nirmal Singh कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं कि एक मामला ऑलरेडी कोर्ट में चल रहा था, उस पर अभी कोई नतीजा नहीं निकला, ये ऑर्डर अचानक से कैसे इशू कर दिया?
देखिए, आपका जो सवाल है और जो क्वेरी है बिल्कुल जेन्युइन है। एक मामला जो ऑलरेडी हाई कोर्ट में पेंडिंग है वो वर्क्स ऑफ डिफेंस एक्ट के तहत चल रहा है। उसमें इंडियन आर्मी ने ऑब्जेक्शन रेज किया कि हमारे वन थाउजेंड पेरीमीट्री जो पेरीमीट्री वॉल जो है वन थाउजेंड माइल्स के अंडर जो है कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकती। उसमें डीसी जम्मू ने भी एक नोटिस इशू किया वर्क्स ऑफ डिफेंस एक्ट और जो बाकी रेगुलेशंस हैं उसमें, उसके तहत उन्होंने एक जो है कार्रवाई की और वो मैटर सबजुडिस है। लेकिन ये वाला जो नोटिस हुआ ये बिल्डिंग ऑपरेशन कंट्रोल एक्ट के तहत नोटिस जारी हुआ है, ये अलग इशू है। उसमें सबजुडिस होने का मतलब ये नहीं कि ये कार्रवाई नहीं हो सकती। जैसे अगर कहीं पे ज़मीन का कोई मसला चल रहा हो और सिविल केस पेंडिंग है और उसी ज़मीन पे जाके कल को वो लोग आपस में लड़ जाते हैं और किसी का सर फट जाता है, किसी की टांग टूट जाती है, तो उसमें एफ आई आर लग सकती है, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत कार्रवाई होती है, इंडियन पेनल कोड के तहत कार्रवाई होती है। जबकि जो सिविल मसला ज़मीन का है वो सिविल प्रोसीजर कोड के तहत चलता है, उसके हिसाब से जो जाब्ता है उसमें चलेगा। रेवेन्यू का मसला वो रेवेन्यू के एक्ट के तहत चलेगा। तो दोनों कार्रवाई अलग अलग चल सकती हैं, ये नहीं कह सकते नहीं। हाँ, अगर सिविल मैटर एक बार चल रहा है वापस सिविल उसी सब्जेक्ट मैटर पे है तो वो नहीं हो सकता। और एक ऑफेंस अगर क्रिमिनल है उसी क्रिमिनल ऑफेंस पे दोबारा एफ I R नहीं लग सकती। लेकिन अगर दोनों अलग अलग कानून इसमें रेगुलेट करते हैं, दोनों कार्रवाई अलग हो सकती है। कल को अगर ये ज़मीन रेवेन्यू की के हिसाब से रेवेन्यू कहते हैं हमारे हिसाब से ना अब ये ज़मीन हमारी है, तो रेवेन्यू अपनी कार्रवाई रेवेन्यू एक्ट के थ्रू कर सकती है। अलग अलग ज़ाब्तों में अलग अलग कार्रवाइयाँ हो सकती हैं।
इसमें ऑर्डर में जो ज़ाब्ते भी उन्होंने वायलेशंस भी बताई गई हैं, उन वायलेशंस में मेनली यही कहा गया है कि जब कंस्ट्रक्शन हो रही थी परमिशन नहीं ली गई, जो कानून थे कि इतने टेन परसेंट लैंड में आपने ये इस तरीके से कंस्ट्रक्शन करनी है, उसकी वायलेशन की गई है, लैंड यूज वायलेशन बताई गई है। आपसे जानना चाहूँगी कि आपने आरटीआई फाइल की, उसमें इलीगैलिटी जेडीए ने एक्सेप्ट की कि उन्हें मालूम था, उसके बाद जाकर अब ये सेवन थ्री का नोटिस जो है वो जारी कर दिया गया है। जिस समय कंस्ट्रक्शन हो रही थी, क्योंकि कंस्ट्रक्शन हवा में तो होती नहीं और रातों रात भी कोई स्ट्रक्चर जो है वो खड़ा नहीं होता, उस समय आपको नहीं लगता कि जेडीए के ही जो अफसर थे, खिलाफ अफसर थे, और उस समय जिन लोगों ने कंस्ट्रक्शन होने दी उनके खिलाफ भी एक्शन लेने की जरूरत है, ताकि एक मैसेज वो भी सोसाइटी में चला जाए कि बख्शा उसको भी नहीं जाएगा जो इलीगैलिटी करता है, लेकिन बख्शा उसको भी नहीं जाएगा जो इलीगैलिटी होते हुए देखता है और अपने हाथ जो है हाथ पर हाथ रख के बैठा रहता है।
बिल्कुल जेन्युइन सवाल है ये भी, और मैं साफ कह दूं कि उस वक्त डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब कुर्सी पे थे और डिप्टी चीफ मिनिस्टर की पोस्ट मायने रखती है, हेड ऑफ the state जो होते हैं, मतलब उस वक्त कोई भी अफसर अपनी कुर्सी को जिस इस, इस टाइम पे अगर जो नोटिस इशू हुआ है, मुझे उम्मीद है कि जब तक ना प्रधानमंत्री साहब के इसमें कोई आदेश आया हो, होम मिनिस्टर साहब कोई आदेश आया हो, एलजी साहब से कोई मीटिंग ना हुई हो, तब तक वाइस चेयरमैन जेडीए की हिम्मत ना हो, हो सकती थी कि नोटिस इशू करें। जब तक ना ऊपर से ये मीटिंग हुई, क्योंकि मैंने जो चिट्ठी है ये कॉपी की थी ऑनरेबल एलजी साहब को, principal secretary to housing and urban development department को, डिविजनल कमिश्नर साहब को, डीसी साहब को, इन सब लोगों की मीटिंग हुई। और इन बिटवीन जब अमित शाह साहब यहाँ पे दौरे पे आए हैं, मुझे लगता है इन्होंने मसला उनसे डिस्कस किया है जनाब इस तरह से मसला हुआ है, अब आप बताएं हम क्या करें, और ये लोग तो लीगली चल रहे हैं। तो मुझे लगता है, जहाँ मुझे उम्मीद है कि ये परमिशन मिली होगी तभी जाके वाइस चेयरमैन जेडीए ने ये नोटिस इशू किया है। अदरवाइज़ ये हिम्मत इनकी आज भी नहीं होती कि 2016 से लेकर अगर आज तक नोटिस नहीं इशू हुआ तो आज भी ऐसे नहीं हो सकता है, जब तक ना इसको परमिशन मिली है, जब तक ना कंसल्टेशन हुई है, और ये प्रॉपर लीगल कंसल्ट करके प्रॉपर डिस्कस करके ही नोटिस इशू हुआ है। और जहाँ तक बात रही उन अफसर्स के खिलाफ, उन अफसर्स ने भी अपने पाँव पे खुद तो कुल्हाड़ी कोई मार नहीं सकता। अगर उस उस टाइम पे इंडियन आर्मी ने पहले तहसीलदार नगरोटा को रिक्वेस्ट की थी, फिर डीसी जम्मू को रिक्वेस्ट की, और डीसी जम्मू का ही ऑर्डर था जिसकी बात हम कर रहे हैं, जिसकी वायलेशन हुई है एक। उसके बाद डिविजनल कमिश्नर जम्मू को भी हुआ, उन्होंने अप्रोच किया था, फिर प्रिंसिपल सेक्रेटरी उस टाइम जो थे उनको अप्रोच किया था, लेकिन डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब उस वक्त कुर्सी पे थे, तो कार्रवाई कोई नहीं कर पाया, क्योंकि आखिरकार अप्रूवल के लिए तो बात ऊपर जाती है। तो उन्होंने कहा कि भाई ठीक है, अगर करोगे तो आप भुगतोगे। तो आर्टिकल 311 तो उस वक्त भी शायद एप्लीकेबल था इन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, तो इंटीग्रिटी का सवाल उठा के तो टर्मिनेट हो सकते थे। और कोई भी अपनी मुलाजमत से जो बेचारे दो दो साल मेहनत करके I S K S qualify करते हैं, वो अपने ज़िंदगी के साथ अपने कैरियर से खिलवाड़ नहीं करना चाहते। तो ये वजह रही होगी कि उन लोगों ने एक्शन नहीं लिया। और अब उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, ये भी एलजी साहब के जो है उनके अख्तियार में है। उनको लगता है कि नहीं इलीगलिटी हुई है और उनको भी इसमें जो है कार्रवाई बनती है तो करनी चाहिए।
अब इस ऑर्डर के बाद आपको लगता है कि वो बाकी भी उप मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री, मिनिस्टर्स जिन्होंने इसी तरीके की इलीगैलिटीज की है, उनके खिलाफ भी कोई एक ऑर्डर आएगा, या फिर ये ऑर्डर एक निकल चुका है, इसे अब Dr Nirmal Singh का भी जो बयान आया है उसके हिसाब से उनका कहना है कि वो इसे भी कोर्ट में चैलेंज करेंगे और मामला फिर वही कोर्ट में ही चलता रहे।
देखिए, अब ये आप लोगों पे डिपेंड करता है जो इन बातों को जनता के सामने लाते हैं, और जनता जो है वही सुप्रीम है, वही डिसाइड करती है कि सरकार कैसे चलेगी और कैसे नहीं चलेगी। ये जो नोटिस इशू हुआ है खाली मेरी आरटीआई फाइल करने पे नहीं हुई है, या आप लोगों ने इस बात को जनता के सामने लाया, लोगों ने इस बात को शेयर किया, लोगों ने डिस्कस डिस्कस किया, ये इतनी वायरल हुई ये बातें, तब जाके सरकार को मजबूरन एक्शन लेना पड़ा। तो आप लोग अगर इसको हाथ धो के पीछे पड़ेंगे और खाली निर्मल सिंह की कोठी की नहीं, मैं कहता हूँ कि बाकी जितनी भी इलीगल कोठियाँ बनी हैं, बड़ी बड़ी जो यहाँ पे आप देखें मार्बल मार्केट में बड़े बड़े लोगों की कोठियाँ बनी हुई हैं इलीगल, रोशनी की ज़मीन पे कब्जा करके आधे रेट पे ज़मीन खरीद के उन्होंने की है, रोशनी एक्ट भी खत्म हो गया है, वो जजमेंट अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं, हालांकि हाई कोर्ट का स्टे नहीं है। लेकिन मुझे उम्मीद है कि जिस दिन ये रास्ता खुलेगा, अगर डिप्टी चीफ मिनिस्टर साहब के लेवल से शुरू होता है तो चीफ मिनिस्टर, एसएसपी, डीएसपी, जो बाकी लोग जो आईएएस अफसर रिटायर होकर जिन्होंने कोठियाँ बनी हुई हैं, वो भी इंशाल्लाह टूटेंगी।
आपने भी एक Caveat फाइल की है इस समय?
जी, मैं आज सुबह ही Caveat फाइल करके आया हूँ, क्योंकि जब अब मैंने एक बेड़ा उठा लिया है आप इस पर, तो मेरा भी हक बनता है मुझे सुना जाए। और अभी तक कोई उन्होंने अपील ना हाई कोर्ट में फाइल की है, ना ही स्पेशल ट्राइब्यूनल में फाइल की है, तो मेरा Caveat वहाँ पे लॉज हो चुका है। और जब भी कोई अपील फाइल होती है तो पहले मुझे भी एक नोटिस आएगा, उसके बाद ही कोई फैसला जो है। और हाँ, इस एक्ट में ये भी प्रोविज़न है कि किसी भी बोका की अथॉरिटी का कोई भी अगर नोटिस जारी होता है, उस पर कोई भी स्टे ऑर्डर या इंटरिम ऑर्डर ग्रांट नहीं होगा जब तक उस अथॉरिटी को नोटिस जाएगा। तो पहले अगर अपील फाइल भी होती तो जेडीए को, बोका को जो है नोटिस जाएगा, उसके साथ मेरा Caveat भी है तो मुझे भी नोटिस आएगा, उसके बाद ही कोई फैसला होगा। तो आज तो 11 तारीख हो गई है, कल और परसों के 2 दिन बचे हैं, इन 2 दिन में तो कोई स्टे वगैरह का कोई चांस नहीं है। और मुझे उम्मीद है कि जो आपके, आप कहते हैं हाई कोर्ट का ऑलरेडी इसमें स्टेटस को का ऑर्डर था, उसकी वायलेशन हुई है, तो कोई भी कोर्ट जो है सुपीरियर कोर्ट की डायरेक्शन के अगेंस्ट ऑर्डर पास नहीं करेगा।
आखिर में आपको लगता है 13 तारीख को अगर कोर्ट में कोई केस नहीं जाता है तो जेडीए का पीला पंजा पहुंचेगा विलेज बन में, पंजग्राई में, और कोई एक्शन लिया जा सकता है?
ये जिम्मेदारी मैं आपको सौंपता हूँ। 13 तारीख को अगर सुबह नहीं तो शाम के वक्त आप वाइस चेयरमैन जेडीए साहब से सवाल पूछे कि जनाब 5 दिन तो ख़त्म हो गए, आज आपकी जेसीबी कहाँ है, पेट्रोल भी तो सस्ता हो गया है, अब आप कब यहाँ से पुलिस फोर्स लेके निकलेंगे और ताकि हम कवरेज करें।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने साफ तौर पर सुन लिया, ये थे Adv Muzaffar Shah जिन्होंने वो आरटीआई फाइल की थी, जिस आरटीआई में जेडीए ने एक्सेप्ट किया था कि दो इलीगल कंस्ट्रक्शंस जो हैं वो विलेज बन में हुई हैं, जिनमें से एक कंस्ट्रक्शन जम्मू कश्मीर के पूर्व डिप्टी सीएम और भारतीय जनता पार्टी के लीडर Dr Nirmal Singh की थी। अब जाहिर सी बात है कि जेडीए ने तो ये 7(3 का नोटिस जारी कर दिया है, 13 तारीख को मालूम ये चलेगा कि क्या तब तक जेडीए का पीला पंजा विलेज बन पहुंचता है या फिर बीच में ही ये मामला कोर्ट में पहुंच जाता है।